किसान मजदूर मोर्चा और संयुक्त किसान मोर्चा गैर राजनीतिक के जंडे तले किसान और मजदूर एक बार फिर से दिल्ली कूच की तैयारी कर रहे हैं 2020 नुवंबर में किसानों ने कूच किया था दिल्ली की तरफ तीन केती कानून जब आये थे उनके खिलाफ एक बार फिर से दिल्ली कूच की तयारी है, हमारे साथ सरवन सिंग पंधेर हैं, किसान मजदूर मोचा के नेता हैं, इन से बात करते हैं, क्या क्या मुद्धे हैं, पहले तो तयारी क्या है तेरा फरुवी को दिल्ली कूच करेंगे, कौन-कौन से संगठन है और क्या तयारी है देखे इसमें से लगबग हमारे फोर्म में नौ राज्यों से संगठन है तो सौ से पलस अब संगठन आगे है आदीवासी परिवार का भी हमें सहजोग मिला गुजर भाईचारे की भी यूनियन आगे ये एक्स्ट्रा से है ये दोनों भाईचारे लाखों का इकट करने की समर साथा रखते हैं तैयारी तो देखो हम अपनी ट्रैक्टर टॉलीं को हर गाउं से चार दस तक, एक से लग्यस के दस mixing थे यहां के थाखा है इन पूरी तरह होगी, तो यह हम पूरी तरह हर जो जूरूरत की च़रिआ हैं फिर क्या मौलम कहां में रोका जा कहां में बैठना पड़े गेहूं से सब्सिडी जो बाहर से आयात होगी गाउं तो आयात कर खत्म किया जा रहा है इसी तरह से चने के उपर तो ये मुक्त बपार समझोते जो सामने आ रहे हैं उनमें से उन्होंने निरने लेया है जो भी बिदेशों से हमारे देश में फसले आएंगी उनके उपर आयाद डूटी खत्ब की जाएगी देखिए अगर बाहर से फसला के यह हमारी मंटी में डंप होगी तो हमारे फसले नहीं बिकेगे तो यह बात हटानी है दूसरा जमीन अधिगरंट कानून है उनमें अब किसानों की मर्जी के बगार जमीने छीनने का निरना लिया जा रहा है ये तो दो बड़े सवाल हैं तिसरी बात है अभी MSP खरीद की गरंटी का कानून बानाना जो मोदी जी ने माननी प्रधान मंत्री जी ने माननी थी हमारे साथ बात इसी के साथ साथ डॉक्टर स्वामीनातन किमीशन की रिपोर्ट लागू करने का भी प्रधान मंत्री जी ने बादा किया सा सीटू फार मुले के तैट वो लागू करवाना है अब गन्य की बात है पि गन्य को भी सीटू फार मुले में शामल किया जाया और जो भी देश की मिलों के पास हमारा देश के किसान का बकाया खड़ा है उसे वाप्स किया जाए किसान मजदूर को करज मुक्त किया जाए अभी लखीम पूर्खिरी का इंसाब हमारे रह रहा है अब बिली शंशोदन बिल तो अब लागू कर दिये हैं पॉलूशन एक से किसान को बाहर निकालना सभी डिली के केस बापस लेने से चोटी बात से ये भी नहीं मानी गई आप फसली बीमा जो जना हम कहते हैं सरकार खुद प् पांच भी सुची जो उनको जंगल जमीन का अधिकार देती है वो बात लागू करने तो ये सब निरने हैं इसको लेकर फिलहाल क्या तैयारी है पंजाब में और हर्याना जो ऐसा कास कर दो स्टेट्स जो थे पिछले अंदोलन में भी बड़ा आगे थे दो स्टेट्स में मे पूरी हर्याना में हर्याना पीछे से ज़्यादा सरगर्म नजर आ रहा हमको अगर बोलेंगे तो हम जितनी टेक्टर टॉली है पिछली बार ले तो उससे तीन गुना अधिक होंगी तो इस बर तैयारी हर्याने की जबरदस्त है हर्याने का किसान जागरतुआ बोलता हमने पंजाब से सिखा है उसमें पिसफुल रहने की पिसफुली बैट कर प्रदर्शन करने की सब शमताइं आगे से बढ़ी है और खाब पंचेतों का भी बड़ा सहजोगा में मिल रहा है तो यहरी कहा है तेरा फरूरी को क्या करेंगे दिल्ली कूच करेंगे पर्मानेंट प्रोटेस्ट करेंगे पहले की तरह या फिर प्रोटेस्ट करके वापिस आएंगे क्या प्लानिंग क्या है देखे ए पर्मानेंट पर्टेस्ट होगा अगर सरकात मानिने पर्धान मंत्री जी हमें बुलाएं हमारी डिमांड के उपर कोई फैसला करें फिर तो फैसला हो सकता कोई आनक का सवाल नहीं है अगर जब तक सरकार हमारे मुद्दों के उपर कोई निरने नहीं लेती तब तक नहीं वापसाएंगे जगाबिम करर किये जहां इकठा होंगे सारे दिल्ली में आदेखे हमने सरकार को इमेल किया खेती बड़ी मंत्राली को अपना मांग पत्र बेजा उनका जंतर मंतर पर हमें स्थान दिया जा इस देमोकरेसी में हम भी आपनी बात करना चाते हैं और जो हर्याना का बॉड़र है इनमें से शंबू हो गया खनावरी हो गया डब वाली से हम इather हर्याना के होर इंटर करेंगे जो SKM है सिक्सान मोर्चा जिसमें पहले काफी संगठन है जो पहले अंदोलन जो है उन्होंने काफी लीड किया आलंकि आप लोग भी साथ थे उनके साथ भी कोई बाचीत है कोई हाँ देखे सभी जो संगठन अभी अब देख रहे हैं सब सब एकसे SKM के थी और हम कहते हैं भी किसी की कोई भी जायदात नहीं होती ये लोगों की जायदात होती है इसमें देश का करोडो करोडो किसान है सभी सामिल है अब सबसे बात चित हुई है और आप आप देखेंगे सबी हमारे 13 को साथ चलें तेरा फरवरी की तैयारी जो है किसान मोर्चा गैर राजनीतिक और किसान मजदूर मोर्चा ने कर रखी है दिल्ली कूच का ऐलान जो है कर दिया है मिनिमम स्पोर्ट प्राइस का जो मुद्दा है उसको लेकर जो है मेंली प्रोटेस्ट है और खास हमें शर्मक्ता चाचिन कुमार इपी न्यूज चंडिगर